नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप। स्वागत है आपका स्टडी सर्च पॉइंट के यूट्यूब चैनल पर। भारत के भूगोल विषय की प्रश्न श्रृंखला को आगे बढ़ाएँगे और इस प्रश्न श्रृंखला के माध्यम से हम देखेंगे जो भारत का प्राकृतिक विभाजन था उसके अंतर्गत जो पठार हैं, पठारों से संबंधित चीज़ों को यहाँ पर हम कवर करेंगे। जो भी भारत के संदर्भ में जितनी भी चीज़ें यहाँ पर हैं पठारों को लेकर के, उस को हम यहाँ पर इन वीडियो के, इस वीडियो के अंक में कवर करेंगे। और यहाँ पर हमने पंद्रह प्रश्नों को शामिल किया है। इन पंद्रह प्रश्नों के माध्यम से पूरा का पूरा जो पठारी क्षेत्र है भारत पर, उस पर हम चर्चा करेंगे। वीडियो अगर पसंद आता तो अपने साथियों से साझा करें। साथ ही आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य प्रेस करें। आप हमसे फेसबुक, ट्विटर और टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। सामान्य अध्ययन से संबंधित जानकारियों को पढ़ने के लिए आप हमारी ब्लॉग साइट को विजिट कर सकते हैं। वीडियो के संदर्भ में किसी भी तरह के सुधार को लेकर के सुझाव हो, वीडियो में त्रुटि नजर आपको आती है तो उसको लेकर के आप कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें। इसके अलावा जल्द ही हम अपनी इस प्रश्न श्रृंखला पर विराम लगाने वाले हैं, क्योंकि आप साथियों की तरफ से किसी भी तरह का रिस्पांस यहाँ पर नहीं मिल रहा है। वीडियो में सुधार को लेकर के भी किसी भी तरह के कमेंट आपके नहीं आ रहे हैं। हमें ऐसा लग रहा है कि आप लोगों को शायद ये प्रश्न श्रृंखला यहाँ पर पसंद नहीं आ रही है, तो इसी के चलते अगले हफ्ते से हम इस प्रश्न श्रृंखला पर विराम लगाएँगे और यानी कि अगले हफ्ते तो लगभग ये प्रश्न श्रृंखला कंटिन्यू ही रहेगी, लेकिन उसके बाद जो भी वीडियो के अंक आएँगे वो छोटे-छोटे टॉपिक पर आएँगे, छोटे-छोटे विषयों पर जो भी महत्वपूर्ण जानकारी है वो हम आप तक साझा करने की कोशिश करेंगे। प्रश्न श्रृंखला को अभी अब विराम लगा दिया जाएगा, अगले हफ्ते ये प्रश्न श्रृंखला जारी रहेगी, लेकिन उसके बाद जो भी अंक आएँगे वो प्रश्न श्रृंखला के तौर पर नहीं आएँगे। छोटे-छोटे विषयों पर जो भी महत्वपूर्ण जानकारी है परीक्षा की दृष्टि से वो सारी हम वीडियो के अंकों के माध्यम से आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। अगर आपका रिस्पांस अच्छा रहा तो आगे फिर आगे चल करके हम इस प्रश्न श्रृंखला को कंटिन्यू अवश्य करेंगे। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो के अंक को। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, दक्कन के पठार का निर्माण किस युग में हुआ है? तो दक्कन के पठार का निर्माण किस युग में हुआ है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए मायोसिन युग में, ऑप्शन बी कार्बोनिफेरस युग में, ऑप्शन सी ओलिगोसिन युग में, ऑप्शन डी क्रिटेशियस युग में। तो इन चार कथनों में से आपको बताना था, चार ऑप्शनों में से कि दक्कन के पठार का निर्माण किस युग में हुआ है। सही उत्तर की बात करते हैं तो ऑप्शन डी बिल्कुल यहाँ पर सही है, क्रिटेशियस युग में दक्कन के पठार का निर्माण होता है। और क्रिटेशियस जो युग रहा है वह आपको मोस्ट इंपोर्टेंट है, ध्यान देना है, वह आपका मैसोजोइक, मैसोजोइक युग का भाग रहा है, ठीक है। मैसोजोइक युग है यहाँ पर जो है ये, ठीक है, मैसोजोइक युग का ये भाग रहा है क्रिटेशियस युग। पाँच युगों के बारे में हमने आपको बताया हुआ था। सबसे पहले जो युग आता है वो अजोइक युग आता है, दूसरा जो है कि पैलियोजोइक युग आता है, ठीक है, दूसरा कौन सा आता है, पैलियोजोइक युग आता है, तीसरा युग आता है मैसोजोइक, तो उसी के अंतर्गत क्रेटेशियस युग आता है, या इसको कह सकते हैं कि क्रेटेसस युग भी कहा जाता है, ठीक है, क्रेटेसस या क्रेटेशियस युग मैसोजोइक युग के अंतर्गत आता है। फिर सेनोजोइक युग आता है, सेनोजोइक युग के बाद आता है आपका नियोजोइक युग आता है, ठीक है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दूसरा पूछा जा रहा है, भारत का आंतरिक जो प्रायद्वीपीय पर्वत का क्षेत्र है, जो पठार वाला जो क्षेत्र है, उसका निर्माण किस युग में हुआ है, ये आपको बताना है, ठीक है। प्रायद्वीपीय पठार का निर्माण यहाँ पर पूछा गया है किस युग में हुआ है। ऑप्शन ए अजोइक युग में, ऑप्शन बी नियोजोइक युग में, ऑप्शन सी पैलियोजोइक युग में, ऑप्शन डी सेनोजोइक युग में। तो देखिए इसका जो सही उत्तर यहाँ पर होगा ऑप्शन डी बिल्कुल यहाँ पर, ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा, पैलियोजोइक युग में हुआ था, ठीक है। पैलियोजोइक युग में होता है। सबसे पहले जो युग आता है वो अजोइक युग आता है। अजोइक युग के बाद जो है कि दूसरा युग जो है कि पैलियोजोइक युग आता है। पैलियोजोइक के बाद जो है कि मैसोजोइक युग आता है, ठीक है, मैसोजोइक, मैसोजोइक के बाद जो है कि सेनोजोइक युग आता है, सेनोजोइक के बाद नियोजोइक युग आता है, ठीक है। तो पहला युग कौन सा था? पहला युग यह है, दूसरा युग यह है, फिर तीसरा युग जो है कि हमने आपको बताया था मैसोजोइक युग है, ठीक है, तीस चौथा युग यह है और पांचवा युग यह आता है। तो इस तरह से आपको ये ध्यान देना है, जो प्रायद्वीपीय पठार का क्षेत्र है, भारत का प्रायद्वीपीय जो भाग है, उसका निर्माण पैलियोजोइक समय में हुआ था। मोस्ट इंपोर्टेंट आपको यहाँ पर ध्यान देना है, ठीक है। और बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पर इतनी चीज़ उम्मीद है आपको स्पष्ट हो गई होगी। तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, अरावली एवं विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? अरावली और विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य पूछा जा रहा है कि कौन सा पठार स्थित है। ऑप्शन ए यहाँ पर पूछ बताया गया है छोटा नागपुर का पठार है, ऑप्शन बी दक्कन का पठार है, ऑप्शन सी मालवा का पठार है, ऑप्शन डी प्रायद्वीप का पठार है। तो कौन सा पठार अरावली और विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य है? सही उत्तर की बात करेंगे, आसान सा प्रश्न है, थोड़ा सा भी आपको अंदाजा लगाना आता है तो आप सीधे सीधे गैस कर जाएंगे कि मालवा का पठार यहाँ पर आता है और मालवा का पठार ऑप्शन सी बिल्कुल यहाँ पर क्या होगा, सही यहाँ पर होगा। जो विंध्य पर्वत श्रृंखलाएं हैं और जो अरावली पर्वत श्रृंखलाएं उनके मध्य का जो उच्च भूमि का जो क्षेत्र है, ठीक है, वह आपका मालवा के पठार के नाम से जाना जाता है। और इसका जो पूर्वी विस्तार है, ठीक है, पूर्वी सीमा का जो विस्तार, जो आपका कह सकते हैं कि जो मालवा का पठार है उसका जो पूर्वी तरफ जो पठार है वो आपका बुंदेलखंड का पठार आता है, ठीक है। तो पूर्वी विस्तार कौन सा है मालवा का पठार का, वो बुंदेलखंड का पठार है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन कौन सा जो कथन दिया गया है वो सही सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए यहाँ पर है, मालवा का पठार राजस्थान में, मध्य प्रदेश में और उत्तर प्रदेश में स्थित है। दंडकारण्य का पठार छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में स्थित है। छोटा नागपुर का पठार यहाँ पर पूछा गया है, झारखंड, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में स्थित है। ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई भी कथन इनमें जो है वो गलत नहीं है या सभी के सभी सही सुमेलित हैं। तो देखिए सही उत्तर की बात करते हैं तो सभी के सभी यहाँ पर सही सुमेलित हैं, कोई सा भी गलत यहाँ पर नहीं है। मानचित्र में चलेंगे समझने के लिए चीज़ों को, तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने आपसे पूछा था सबसे पहले तो दंडकारण्य का पठार ये आपको देखना है, और ये दंडकारण्य का पठार जो है कि जो दक्कन का पठार है उसी पठार के अंतर्गत यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसकी लोकेशन एक तरफ छत्तीसगढ़ यहाँ पर है ऊपर की तरफ, यहाँ पर उड़ीसा का है और नीचे आंध्र प्रदेश का क्षेत्र में इसका विस्तार है, ठीक है। यानी कि जो तेलंगाना का पठार है उसकी सीमा से लगा हुआ ये क्षेत्र है दंडकारण्य का पठार, ठीक है। छोटा नागपुर का पठार आप यहाँ पर देख रहे होंगे, ये छोटा नागपुर का पठार, इसका विस्तार यहाँ पर आप देख रहे होंगे बिहार में भी है, छत्तीसगढ़ में भी है, झारखंड में भी है, मध्य प्रदेश में भी है और उत्तर प्रदेश में भी है। तो चार यहाँ पर हम देखते हैं कि जो छत्तीसगढ़ हो गया, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देखते हैं झारखंड हो गया, बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया और मध्य प्रदेश। तो पाँच राज्यों में इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है छोटा नागपुर के पठार का, ठीक है। उसके बाद जो अगला पठार यहाँ पर था वह था आपका मालवा का पठार। तो मालवा की पठार की अगर हम बात करते हैं तो मालवा का पठार यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ये वाला पूरा मालवा का पठार है। तो मालवा का पठार का विस्तार कहाँ पर है? राजस्थान के क्षेत्र में, उत्तर प्रदेश का जो झांसी वाला क्षेत्र है वहाँ पर है और मध्य प्रदेश के क्षेत्र में। तो तीन राज्यों में इसका विस्तार है मालवा का पठार का, ठीक है। और मालवा की पठार की अगर हम बात करते हैं, मालवा की पठार के विस्तार की अगर हम बात करते हैं तो लगभग ये एक लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर में इसका विस्तार है, ठीक है। एक लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर में इसका विस्तार है मालवा के पठार का, एक लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर में विस्तार है। लंबाई चौड़ाई की अगर बात करते हैं इसकी, ऐसे तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो इसकी लंबाई है इस तरह से लंबाई यहाँ पर हो रही है, तो लंबाई इसकी लगभग जो है कि 530 किलोमीटर के क्षेत्र में है। चौड़ाई इस तरह से जो चौड़ाई यहाँ पर होगी वो 390 किलोमीटर के क्षेत्र में इसका विस्तार है, ठीक है। 530 इंटू तीन सौ नब्बे के उसमें इसका विस्तार है। और जो पूरा का पूरा क्षेत्रफल की अगर बात करेंगे तो एक लाख पचास हज़ार में इसका विस्तार देखने को मिलता है, पचास हज़ार वर्ग किलोमीटर, ठीक है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। पांचवा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, कार्बोनिफेरस युग से पूर्व भारतीय जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र पठार है वो गोंडवाना लैंड का भाग था। ऑप्शन बी, दक्कन का पठार का निर्माण 46 मिलियन वर्ष पूर्व बैसाल्ट निर्मित लावा शैलों से हुआ है। ऑप्शन सी, प्रायद्वीपीय पठार को उच्च प्रायद्वीपीय पठार को मध्य के उच्च भूमि तथा दक्कन के पठार में विभाजित किया जाता है। ऑप्शन डी है मध्य की उच्च भूमि पश्चिम में चौड़ी और पूर्व में संकीर्ण है। तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको बताना है। सही उत्तर की बात करते हैं तो ऑप्शन बी यहाँ पर ये गलत दिया गया है, ये वाला कथन गलत है। कार्बोनिफेरस युग के दौरान ही यहाँ पर भारतीय जो प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र है वो गोंडवाना लैंड की भूमि से अलग हुआ था। तो कार्बोनिफेरस युग से पहले किसका भाग रहा है? तो ये आपका गोंडवाना लैंड की मुख्य भूमि का भाग रहा है भारतीय प्लेट। उसके बाद ये विखंडित होती है और भारतीय प्लेट ये प्रायद्वीपीय पठार की अगर उत्पत्ति की हम बात करते हैं तो लगभग छत्तीस सौ मिलियन वर्ष पूर्व का ये समय रहा था जब आपके प्रायद्वीपीय पठार की चट्टान के निर्माण होता है, यानी कि जो भारत का प्रायद्वीपीय पठार है उसका निर्माण होता है छत्तीस सौ मिलियन वर्ष पूर्व का ये समय रहा है। और कार्बोनिफेरस का वो समय था जब अलग होता है भारतीय भूभाग गोंडवाना लैंड की मुख्य भूमि से। और जो कार्बोनिफेरस युग है, अगर पर्टिकुलर बात करेंगे तो कौन से युग के अंतर्गत आता है, हमने बताया था कि दूसरा जो युग यहाँ पर रहा था, दूसरा युग आता है अजोइक युग के बाद जो है कि पैलियोजोइक युग आता है। तो पैलियोजोइक युग का वो समय था, ठीक है, पैलियोजोइक युग में ही जो है कि कार्बोनिफेरस युग रहा था, ठीक है। तो लगभग मान सकते हैं कि 3600 मिलियन वर्ष पूर्व भारतीय ये जो प्रायद्वीपीय पठार है उसका निर्माण होता है, ठीक है, कार्बोनिफेरस युग में। दक्कन के पठार को यहाँ पर दो भागों में मुख्य रूप से बांटा जा सकता है और इसके निर्माण की अगर हम बात करते हैं तो इसका निर्माण लगभग 146 मिलियन वर्ष पूर्व हुआ है, ना कि 46 मिलियन वर्ष, ठीक है। तो दक्कन के पठार का निर्माण कब होता है? ये आपके निर्माण का दक्कन के पठार का जो निर्माण होता है वह आपका 146 मिलियन वर्ष पूर्व होता है और वह समय रहा था क्रिटेशियस युग का समय रहा था। कौन सा समय रहा था? तो क्रीटेशियस युग का समय रहा था। क्रिटेशियस युग जो है कि वो मैसोजोइक युग का भाग है, ठीक है। मैसोजोइक युग के अंतर्गत क्रिटेशियस युग या क्रिटेसस युग के दौरान जो है कि दक्कन के पठार का निर्माण होता है, जो कि 146 मिलियन वर्ष पूर्व था। और दक्कन के पठार का निर्माण बैसाल्ट निर्मित जो लावा के शैलें हैं उनसे हुआ है, यानी कि ज्वालामुखी के उद्गार से जिन चट्टानों का निर्माण होता है उससे यहाँ पर निर्माण होता है दक्कन के पठार का। और दक्कन के पठार के क्षेत्र में काली मिट्टी की प्रधानता है। दक्कन के पठार के क्षेत्र में चौड़ी और छिछली गोलाकार पहाड़ियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। तो गोलाकार पहाड़ियाँ, चौड़ी छिछली पहाड़ियाँ दक्कन के पठार के क्षेत्र में पाई जाती हैं। काली मिट्टी की प्रधानता यहाँ पर रहती है इस कह सकते हैं कि दक्कन के पठार के क्षेत्र में भी, ठीक है। तो चलिए इतनी चीज़ यहाँ पर स्पष्ट हो गई है। और भारतीय पठार क्षेत्र को दो भागों में यहाँ पर बांटते हैं, दक्कन के पठार के क्षेत्र में और मध्य के उच्च भूमि के क्षेत्र में। मध्य की जो उच्च भूमि का क्षेत्र है वह आपका मालवा का पठार, छोटा नागपुर का पठार वाला क्षेत्र आता है, यानी कि एक तरफ विंध्य पर्वत श्रृंखलाएं, दूसरी तरफ सतपुड़ा पर्वत श्रृंखलाएं। यहाँ पर विंध्य पर्वत श्रृंखलाएं हैं, यहाँ पर सतपुड़ा पर्वत श्रृंखलाएं हैं। तो यहाँ पर जो यह क्षेत्र आता है यह आपका मालवा का पठार का क्षेत्र आता है, मध्य की उच्च भूमि, ठीक है। तो ये वाला जो क्षेत्र है ये मध्य की उच्च भूमि है और ये पूरा का पूरा दक्कन का पठार है। तो दो भागों में मुख्य रूप से भारतीय पठार को बांटा बांटा जाता है, मध्य की उच्च भूमि और दक्कन के पठार में, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले कथन की तरफ। जो अगला कथन यहाँ पर था, कहा जा रहा था कि जो प्रायद्वीपीय पठार को जो है कि मध्य की उच्च भूमि तथा दक्कन के पठार के क्षेत्र में विभाजित किया जाता है। तो ये भी बिल्कुल सही है, बता चुके हैं कौन सा कहाँ पर है मानचित्र में, ठीक है। तो मध्य की जो उच्च भूमि है वह यहाँ पर हम देखते हैं कि पश्चिम की तरफ जो है कि चौड़ी है, पूर्व की तरफ संकीर्ण है। मानचित्र में आप देखेंगे तो ये जो मालवा का पठार का क्षेत्र है, यहाँ पर आप देखेंगे इधर की तरफ जो है कि ज़्यादा चौड़ी है, यहाँ की तरफ कम चौड़ी है, तो संकीर्ण होती चली जाती है आगे को, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। छठा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए जो यहाँ पर है, मालवा का पठार, मालवा के पठार का अधिकांश जो भाग है वह मध्य की उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पर है, मध्य की उच्च भूमि का पूर्वी विस्तार बुंदेलखंड के नाम से जाना जाता है या बुंदेलखंड के पठार के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी है, दामोदर नदी द्वारा अपवाहित छोटा नागपुर का पठार मध्य की उच्च भूमि का भाग है। ऑप्शन डी है, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो कौन सा कथन इन तीनों में से गलत है ये आपको बताना है, या चौथा कोई भी गलत नहीं है ये है। सही उत्तर की बात करते हैं तो कोई सा भी कथन इसमें गलत नहीं है, सारे के सारे सही दिए गए हैं। मालवा का जो पठार है वो मध्य की उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है, अधिकतर भाग जो है कि मध्य की उच्च भूमि में आता है मालवा का पठार। और मालवा के पठार की अगर हम विस्तार की बात करते हैं तो इससे पहले भी बता चुके हैं, एक लाख पचास हज़ार वर्ग किलोमीटर में जो है कि इसका विस्तार यहाँ पर देखने को मिलता है। जो इसकी लंबाई चौड़ाई है, इस तरह से लंबाई की अगर बात करेंगे तो 530 किलोमीटर है, चौड़ाई की अगर बात करें इस तरह से तो इसकी 390 किलोमीटर में इसकी चौड़ाई, इसका विस्तार देखने को मिलता है। और जो मध्य की उच्च भूमि क्षेत्र है उसका जो पूर्वी विस्तार है वो बुंदेलखंड का पठार और बघेलखंड के पठार के नाम से जाना जाता है, ठीक है। बुंदेलखंड और बघेलखंड जो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये वाला जो क्षेत्र है ये पूर्व विस्तार यहाँ पर बुंदेलखंड और बघेलखंड का पठार है, जो कि उत्तर प्रदेश में भी जिसका विस्तार हमें देखने को मिलता है। तो ये मालवा के पठार का ही जो है कि कौन सा विस्तार है, ये मध्य की उच्च भूमि का ये पूर्वी विस्तार है, जो कि आपका मालवा के पठार से लगा हुआ क्षेत्र है, बुंदेलखंड और बघेलखंड का पठार, ठीक है। चलिए इसके अलावा यहाँ पर हम देखते हैं कि जो छोटा नागपुर का पठार है, छोटा नागपुर का पठार भी मध्य की उच्च भूमि का ही अपवाहित भाग है, जो कि दामोदर नदी के द्वारा अपवाहित किया गया है, ठीक है। तो छोटा नागपुर का पठार मध्य की उच्च भूमि का भाग है और ये दामोदर नदी के द्वारा प्रवाहित किया गया है। मोस्ट इंपोर्टेंट आपको ध्यान देना है, छोटा नागपुर के पठार की अगर लोकेशन की बात करते हैं तो ये यहाँ पर है झारखंड, छत्तीसगढ़, बिहार के क्षेत्र में इसका विस्तार देखने को मिलता है। साथ ही साथ जो छोटा नागपुर का पठार ये आपके पश्चिम बंगाल तक भी इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है। पश्चिम बंगाल का जो एक जिला है रुपलिया जिला, ठीक है, कौन सा, पुरलिया जिला है, रुपलिया नहीं पुरलिया, पुरलिया जिला, ठीक है। तो पुरलिया जो जिला है, पुरलिया जिले के अंतर्गत जो है कि इसका विस्तार देखने को मिलता है, जो कि पश्चिम बंगाल के क्षेत्र में है, छोटा नागपुर का पठार, ठीक है। तो छोटा नागपुर का पठार जो है कि छह राज्यों में इसका विस्तार देखने को मिलता है, पश्चिम बंगाल में, झारखंड में, उत्तर प्रदेश में, ठीक है, बिहार में और मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान देनी है। और ये दामोदर नदी यहीं से बहती है, तो दामोदर नदी के क्षेत्र में कोयले की बहुत ज़्यादा प्रधानता है। रूर क्षेत्र माना जाता है खनिज संसाधनों की दृष्टि से छोटा नागपुर का पठार, तो मध्य की उच्च भूमि का ही प्रवाहित भाग है जो कि छोटा नागपुर का पठार है, ये आपके दामोदर नदी द्वारा प्रवाहित किया गया है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, सातवां प्रश्न। आई होप सारी की सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। देखिए यहाँ पर जो पूछा जा रहा है सातवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए यहाँ पर दिया गया आपके सामने, छोटा नागपुर का पठार का विस्तार झारखंड, छत्तीसगढ़ सहित पश्चिम बंगाल के राज्य तक है। ऑप्शन बी है छोटा नागपुर का पठार का मध्य पश्चिमी भाग पहाड़ में स्थित है, इसकी औसत ऊंचाई 1000 मीटर, 1100 मीटर यहाँ पर है, ठीक है, 1100 मीटर में है इसकी औसत ऊंचाई, जो पहाड़ियों की औसत ऊंचाई है, जो यहाँ पर स्थल आकृतियों की जो औसत ऊंचाई है छोटे नागपुर के पठार की, तो वो 1100 मीटर के समथिंग है। ऑप्शन सी यहाँ पर है छोटा नागपुर का पठार का जो ढाल है वो तीव्र स्कार्पों के रूप में पाया जाता है, जो कि एक अग्रगंभीर रूप दर्शाता है, यानी कि स्थल भाग का एक अग्रगंभीर रूप दर्शाता है। ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई भी नहीं। देखिए सही उत्तर की अगर हम बात करेंगे तो उपरोक्त कोई भी यहाँ पर गलत नहीं दिया गया, सारे के सारे सही हैं। अगर हम बात करते हैं तो छोटा नागपुर का पठार है, ठीक है, उसका जो विस्तार है, हमने अभी आपको बताया था कि मध्य प्रदेश में, बिहार में, छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में, उड़ीसा से बॉर्डर से लग, लगते हुए जो है झारखंड और पश्चिम बंगाल तक इसका विस्तार है। तो ये बिल्कुल यहाँ पर सही है छोटा नागपुर का पठार। और छोटा नागपुर के पठार की अगर हम बात करते हैं तो इसकी जो अधिकतम ऊंचाई यहाँ पर है, जो यहाँ पर जो धरातल जो स्थलाकृतियाँ हैं, जो पर्वतों की ऊंचाई है, वो 1100 मीटर यहाँ पर हमें देखने को मिलती है, ठीक है, 1100 मीटर जो अधिकतम ऊंचाई यहाँ पर हमें देखने को मिलती है, औसत ऊंचाई इसकी। और जो मध्य का इसका जो पश्चिमी भाग है वो पाटभूमि के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो पूछा जाएगा कि कौन से पठार का जो मध्य का पश्चिमी भाग है पाटभूमि के नाम से जाना जाता है, तो पाटभूमि का जो क्षेत्र है वो आपके छोटा नागपुर के पठार में झारखंड में आती है, ये पाटभूमि का क्षेत्र, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट आपको ध्यान देना है यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगला जो है, जो छोटा नागपुर का पठार है उसका जो ढाल है वो तीव्र ढाल है, स्कार्पों का ढोल ढाल है, यानी कि एक खड़ी ढाल यहाँ पर ज़्यादा अन्य पठारों की अपेक्षा ज़्यादा तीव्र ढाल, खड़ी ढाल हमें देखने को मिलती है, जो कि एक अग्र गंभीर भाग दर्शाता है, ठीक है, अग्र गंभीर भाग दर्शाता है। और इस पठार की एक खास बात और है कि प्रत्येक दिशा में सोपान है। सोपान का मतलब जो है कि अलग-अलग तरह की आकृतियां, भाग यहाँ पर कटा फटा भाग हमें देखने को मिलता है इस पठार का। सोपान यानी कि चरण जैसे कह सकते हैं, सीढ़ी होती है, तो उसी तरह से यहाँ पर भी इस पठार के क्षेत्र में भी हमें अलग-अलग चरण देखने को मिलते हैं, पर्वतों के तौर पर या स्थल आकृतियों के तौर पर अलग-अलग भागों में इसके बटा हुआ ये दिखता है हमें, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट आपको ध्यान देना है, ठीक है। चलिए, और इसके जो मध्य का जो उच्च भूमि का क्षेत्र है, जो पाट भूमि कहलाता है, वहाँ पर कुछ नदियाँ यहाँ पर बहती हैं। मध्य का जो पाट भूमि का क्षेत्र, वहाँ पर कुछ नदियाँ हमें बह, बहन बहती हुई नजर आती हैं या बहती हैं वहाँ पर, जिसमें जो कि चंबल नदी बहती है, सिंध नदी यहाँ पर बहती है, बेतवा नदी यहाँ पर बहती है, ठीक है, और केन नदी बहती है, ठीक है। तो मध्य की जो उच्च भूमि का क्षेत्र है वहाँ पर चंबल, सिंध, बेतवा और केन नदी जो है कि वो बहती हैं, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ बहती हैं। कहाँ से? दक्षिण से लेकर के उत्तर पूर्व की तरफ यहाँ पर बहती हैं। उत्तर पूर्व यानी कि इस तरह से बहती हैं, यानी कि यहाँ से जो है कि जो नदियाँ हैं यहाँ से इस तरह से ये बहती हैं, ठीक है। तो इस तरह से बहती हैं, तो इसका ढाल अब हमें पता चलता है कि जो इसका ढाल है वह दक्षिण से लेकर के उत्तर पूर्व की तरफ इसका ढाल है आपका छोटे नागपुर के पठार का ढाल है। छोटा नागपुर का पठार का ढाल कहाँ से कहाँ है? तो दक्षिण भाग इसका ऊंचा है, उत्तर और पूर्व का भाग इसका निचला है छोटे नागपुर के पठार का। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। आठवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, मालवा का पठार का विस्तार 530 किलोमीटर लंबाई और 390 किलोमीटर चौड़ाई के क्षेत्र में विस्तृत है। मालवा के पठार का उत्तरी उत्तरी सीमा अरावली पर्वत श्रृंखलाएं तथा दक्षिणी सीमा विंध्य पर्वत श्रृंखलाएं और पूर्वी सीमा बुंदेलखंड का पठार यहाँ पर निर्धारित करती हैं, ठीक है। ऑप्शन सी केवल ए, ऑप्शन डी ए और बी दोनों। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, यहाँ पर प्रश्न पूछा जाना चाहिए था कौन सा सही है। सही है यहाँ पर कौन सा कथन सही है इन दोनों में से ये आपको बताना है। ऑप्शन सी केवल ए वाला कथन सही है, ऑप्शन डी केवल ए और बी दोनों ही सही हैं। देखिए सही उत्तर की अगर बात करेंगे तो दोनों के दोनों सही हैं, टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पर आपको ध्यान देना है कौन सा कथन सही है होना चाहिए था, नहीं है यहाँ पर टाइप हुआ है। तो दोनों के दोनों कथन यहाँ पर सही है। मालवा का पठार का जो चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई अभी इससे पहले भी हमने आपको बताया था, जो लंबाई है 530 किलोमीटर है, चौड़ाई जो है कि वो 390 किलोमीटर के क्षेत्र में विस्तार है। टोटल अगर विस्तृत क्षेत्र की बात करेंगे तो एक लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर में इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है। और इसकी जो उत्तरी सीमा निर्धारित करती है वो अरावली पर्वत श्रृंखलाएं और दक्षिणी सीमा यहाँ पर हम देखते हैं कि विंध्य पर्वत श्रृंखलाएं यहाँ पर निर्धारित करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि विंध्य पर्वत श्रृंखलाएं भी हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर अरावली पर्वत श्रृंखलाएं यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अरावली पर्वत श्रृंखलाएं हैं और उसके बाद यहाँ पर जो है कि दक्षिणी सीमा यहाँ पर देखते हैं कि विंध्य पर्वत श्रृंखलाएं यहाँ पर आती हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर सतपुड़ा पर्वत श्रृंखलाएं आती हैं। वैसे तो विंध्य पर्वत श्रृंखलाएं यहाँ पर आती हैं, लेकिन यहाँ पर भी विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं का विस्तार है। तो दक्षिणी सीमा मान सकते हैं कि विंध्य पर्वत की श्रेणियाँ इसका विस्तार जो है कि इसकी सीमा निर्धारित करती हैं, ठीक है। और सतपुड़ा भी आए तो सतपुड़ा भी कोई गलत नहीं होगा, सतपुड़ा भी इसकी दक्षिणी सीमा यहाँ पर निर्धारित करती हैं। और पूर्वी जो सीमा है यहाँ पर आपका बुंदेलखंड और बघेलखंड का जो पठार है वो यहाँ पर निर्धारित करता है, ठीक है। बुंदेलखंड और बघेलखंड का पठार, ठीक है। और यहाँ पर जो है कि कैमूर पर्वत श्रृंखलाएं भी आती हैं पूर्व की तरफ, जो कि आपका विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं का विस्तार है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। इतनी सारी चीज़ें स्पष्ट हो गई होंगी। नौवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, कौन निम्नलिखित में से कौन सा कथन दक्कन के पठार के बारे में सही नहीं है? दक्कन के पठार के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको बताना है। नर्मदा नदी के दक्षिण से तमिलनाडु तक दक्कन का पठार त्रिभुजाकार रूप में विस्तृत है। ऑप्शन बी, दक्कन के पठार के उत्तर में सतपुड़ा की पर्वत श्रृंखलाएं, पूर्व में मैकाल पर्वत श्रृंखलाएं स्थित हैं। ऑप्शन सी, दक्कन के पठार के क्षेत्र में लाल मिट्टी की प्रधानता है, इसका निर्माण वैसाल्ट लावा के अपरदन से हुआ है। ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो इन तीन कथनों में से आपको बताना है कौन सा कथन सही नहीं है, या ऑप्शन डी कोई भी कथन सही गलत नहीं दिया गया है या सही नहीं है। देखिए यहाँ पर जो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा, ये यहाँ पर गलत दिया गया। पहले कथन की बात करते हैं तो नर्मदा नदी से लेकर के देखते हैं कि हम दक्कन का पठार जो है वो त्रिभुजाकार रूप में विस्तृत है और तमिलनाडु तक इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है। ये आप यहाँ पर देखेंगे दक्कन का पठार पूरा का पूरा ये दक्कन का पठार है, तमिलनाडु नीलगिरी की पहाड़ियों तक जाता है। यहाँ पर सतपुड़ा की पर्वत श्रृंखलाओं से स्थित होता है। यहाँ पर महादेव और मैकाल की जो पर्वत श्रृंखलाएँ हैं, ठीक है, महादेव और मैकाल की जो पर्वत श्रृंखलाएँ हैं उसके पास में इसका विस्तार होता है। मैकाल कैमूर की जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं, ठीक है, यहाँ पर कैमूर ऊपर यहाँ पर कैमूर आ जाती है और यहाँ पर महादेव और साथ ही जो है कि मैकाल की पर्वत श्रृंखला आ जाती है, पूर्वी विस्तार है। इसके नीचे को हम देखते हैं कि पूरा का पूरा दक्कन का पठार है। यहाँ पर नीलगिरी की पहाड़ियों के मध्य का जो क्षेत्र है ये पूरा का पूरा दक्कन का पठार का क्षेत्र आता है। और दक्कन का पठार का जो भाग है वह लगभग जो है कि आठ राज्यों में इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है। आठ राज्य आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। मध्य प्रदेश हो गया, कुछ भाग गुजरात का हो गया, महाराष्ट्र का हो गया, कर्नाटक का हो गया, केरल का हो गया, तमिलनाडु का हो गया, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और जो है कि उड़ीसा। तो ये आप सारे देख सकते हैं, ठीक है। तो आठ राज्यों में इसका विस्तार मुख्य रूप से यहाँ पर देखा जा सकता है मोटे मोटे तौर पर। और जो यहाँ पर कहा गया था कि जो आपका दक्कन का पठार का क्षेत्र है वह जो है कि हम बता चुके हैं कि सतपुड़ा पर्वत श्रृंखलाएं आती हैं, मैकाल पर्वत श्रृंखलाओं में इसका विस्तार है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। पूर्वी तरफ मैकाल है, उत्तर की तरफ सतपुड़ा पर्वत श्रृंखलाएं हैं और दक्षिण में जो है कि वो नीलगिरी की पहाड़ियाँ आती हैं, उसके मध्य जो है कि सत, आपका दक्कन का पठार है जो कि त्रिभुजाकार रूप में विस्तृत है, ठीक है। और इस यहाँ पर जो है कि लाल मिट्टी की प्रधानता नहीं है, यहाँ पर काली मिट्टी की प्रधानता है। किसकी? काली मिट्टी की प्रधानता है। बेसाल्ट लावा से, ज्वालामुखी के उद्गार से जो है कि इसका निर्माण हुआ है, तो यहाँ पर काली मिट्टी की प्रधानता है। कपास की खेती यहाँ पर बहुत बड़ी मात्रा में की जाती है, ठीक है। तो ये आपको इस चीज़ ध्यान रखनी है, लाल मिट्टी की प्रधानता न होकर के दक्कन के पठार के क्षेत्र में काली मिट्टी की प्रधानता है। और निर्माण समय हम बता चुके हैं क्रिटेशियस युग या क्रिटेशस युग में हुआ है, जो कि मैसोजोइक युग का समय रहा था, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। दसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए, अरावली पर्वत श्रृंखलाएं प्रायद्वीपीय पठार के दक्षिण पश्चिमी किनारे में स्थित हैं। कार्बी आंगलोंग का पठार, कार्बी आंगलोंग का पठार प्रायद्वीपीय पठार का उत्तर पूर्वी भाग है। मालदा गैप मेघालय का पठार को प्रायद्वीपीय पठार से अलग करता है। ऑप्शन डी यहाँ पर है दंडकारण्य का पठार, दंडकारण्य के पठार, दंडकारण्य का पठार पूर्व से पश्चिम में, पूर्व से पश्चिम तक जो इसका विस्तार है वो लगभग जो है कि 480 किलोमीटर में है, जबकि उत्तर से दक्षिण में जो इसका विस्तार है लगभग 320 किलोमीटर में है। तो कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है ये आपको बताना है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। देखिए अगर हम सही उत्तर की यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो सही उत्तर यहाँ पर होगा वह ऑप्शन होगा ए, बिल्कुल यहाँ पर सही होगा, ठीक है, ए वाला कथन, क्योंकि अरावली जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं वह यहाँ पर प्रायद्वीपीय पठार के दक्षिण पश्चिमी किनारे में है, ये भी बिल्कुल सही होगा। दक्षिण पश्चिमी किनारे में तो नहीं है, ये उत्तर पश्चिमी किनारे में है, तो इसीलिए ये वाला कथन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये यहाँ पर गलत दिया गया है क्योंकि जो आप देखते हैं प्रायद्वीपीय पठार का जो क्षेत्र है ये यहाँ पर प्रायद्वीपीय पठार का है, तो उत्तर और पश्चिमी क्षेत्र है, ये उत्तरी का क्षेत्र है, पश्चिमी क्षेत्र है, ठीक है, तो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र है, तो यहाँ पर ये वाला कथन क्या हो, जो पहला कथन था वो गलत हो जाएगा क्योंकि दक्षिणी क्षेत्र जो भी होगा वो नीचे की तरफ यहाँ पर होगा, जबकि प्रायद्वीपीय पठार ये पूरा का पूरा पठार है, तो इसका जो है कि उत्तर पश्चिमी भाग ही तो ये होगा ना, तो ये बिल्कुल सही यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो पहला वाला कथन जो है वो गलत है। दूसरा जो है कार्बी आंगलोंग का जो पठार है, ओमलोंग का पठार, वह यहाँ पर प्रायद्वीपीय पठार का जो क्षेत्र है उसका पूर्वी उत्तर पूर्वी विस्तार है, तो बिल्कुल सही है। जो यहाँ पर आप ये मेघालय का पठार देख रहे हैं, ये ये मेघालय का जो पठार आप देख रहे हैं, ये मेघालय का पठार को ही कार्बी आंगलोंग का पठार, ठीक है, कौन सा, ओम लॉन्ग का पठार, ठीक है, कार्बी आंगलोंग का पठार इसको कहा जाता है, या इसको मेघालय का पठार भी कहा जाता है। साथ ही इसको कह सकते हैं कि जो आपका उत्तर, ठीक है, उत्तर कचार पहाड़ी, उत्तर कचार पहाड़ी के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है, उत्तर कचार पहाड़ी के नाम से भी इस क्षेत्र को जाना जाता है, मेघालय के पठार को। कार्बी आंगलोंग का पठार, मेघालय का पठार, उत्तरी कचार पहाड़ी क्षेत्र है वह पूरा का पूरा मेघालय पठार के नाम से ही जाना जाता है, जो कि मालदा गैप के द्वारा प्रायद्वीपीय पठार से अलग किया जाता है। ये प्रायद्वीपीय पठार का जो क्षेत्र है ये मालदा गैप यहाँ पर है, तो मालदा गैप के द्वारा ये पूरा का पूरा क्षेत्र अलग किया जाता है। तो कार्बी आंगलोंग का पठार हो, मेघालय का पठार हो या उत्तर का कचारी पहाड़ी क्षेत्र हो, वह मालदा गैप के द्वारा प्रायद्वीपीय पठार से अलग किया जाता है, जो कि प्रायद्वीपीय पठार का ही भाग रहा है। मोस्ट इंपोर्टेंट आपको ये चीज़ यहाँ पर ध्यान देनी है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न, अगला जो कथन यहाँ पर था दंडकारण्य के पठार के बारे में बात हो रही थी। तो दंडकारण्य का जो विस्तार है, दंडकारण्य का विस्तार इससे पहले हम बता चुके हैं कि छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में और आंध्र प्रदेश में है, जिसका पूरब से पश्चिम तक अगर लंबाई की अगर बात करते हैं तो पूरब से पश्चिम 480 किलोमीटर है और उत्तर से दक्षिण जो इसकी लंबाई है वो 320 किलोमीटर है। इसका विस्तार की अगर हम बात करेंगे तो लगभग जो है कि आठ नौ जीरो सात आठ में, ठीक है, आठ नौ जीरो यानी कि देख सकते हैं आप जो है कि लगभग जो है कि आठ लाख के समथिंग इसका विस्तार यहाँ यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। तो नवासी हज़ार के समथिंग में, ठीक है, नवासी हज़ार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो आठ नौ जीरो सात आठ वर्ग किलोमीटर में इसका विस्तार है, ठीक है, आठ नौ जीरो सात आठ, ठीक है, आपको ध्यान देना है, जो कि दंडकारण्य का पठार का विस्तार इतने क्षेत्र में, इतने वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अब ग्यारहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए दंडकारण्य का पठार की जो चट्टानें हैं, अब यहाँ पर चट्टानों के बारे में बात हो रही है कि कौन सी चट्टान का जो है कि किस समय यहाँ पर कह सकते हैं कि उसमें कौन सी चट्टानें यहाँ पर रही हैं। तो देखिए दंडकारण्य की पठार की जो चट्टानें हैं वो आर्कियन की चट्टानें हैं, आर्कियन की चट्टानें। छोटा नागपुर का पठार का जो क्षेत्र है वो भ्रंश घाटी वाला मध्य का क्षेत्र है, ठीक है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि बुंदेलखंड का पठार जो कथन सी है, नीस की और नीस की चट्टानों की प्रधानता वाला क्षेत्र है। ऑप्शन डी छत्तीसगढ़ का जो पठार है वो कुंडप्पा काल की चट्टान है। यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है, कुंडप्पा ऐसे लिखेंगे, कुंडप्पा, ठीक है, कुंडप्पा, कुंडप्पा काल की चट्टानें हैं। ऑप्शन ई यहाँ पर है, उपरोक्त में से कोई भी नहीं, सारे के सारे सही सुमेलित हैं ऐसा कहा गया ऑप्शन ई में। सही उत्तर की बात करते हैं तो ऑप्शन ई बिल्कुल सही है, सारे के सारे सही सुमेलित हैं। दंडकारण्य के पठार की अगर बात करते हैं तो दंडकारण्य का जो पठार है उसका निर्माण जो जो चट्टानें हैं वो आर्कियन की चट्टान है। आर्कियन की चट्टानें कहने का मतलब है कि जो आपका कह सकते हैं कि जो मालवा लावा के द्वारा ज्वालामुखी के उद्गार से जिन चट्टानों का निर्माण हुआ है, ठीक है, तो वह चट्टानें यहाँ पर कहलाती हैं आग्नेय शैलों से निर्मित चट्टानें कहलाती हैं आर्कियंस चट्टानें, ठीक है। अगले वीडियो के अंकों में हम देखेंगे जब विश्व के बारे में बात करेंगे, जब हम धरातल की रचनाओं के बारे में बात करेंगे, चट्टानों पठारों के बारे पर जो कि जो प्राकृतिक निर्माण के बारे में बात करेंगे, तो वहाँ पर इन सारी चीज़ों को हम देखेंगे। यहाँ पर आपको इतना ध्यान रखना है कि जो दंडकारण्य का पठार का क्षेत्र है उसका निर्माण आग्नेय चट्टानों से हुआ है, और यानी कि कह सकते हैं कि लावा के द्वारा जो है कि इन चट्टानों का निर्माण हुआ है, जिनको आर्कियन चट्टानें कहा जाता है। छोटा नागपुर का पठार भ्रंश घाटी के क्षेत्र में है, का मध्य का क्षेत्र है, दोनों भाग इधर उधर से धसे हुए, बीच का भाग उड़ जाता है तो वो भ्रंश घाटी यहाँ पर क्षेत्र कहला सकता है। जैसे कि आप देख सकते हैं नर्मदा नदी बहती है, एक तरफ जो है कि सतपुड़ा की पहाड़ियाँ हैं, दूसरी तरफ जो है कि हम देखते हैं कि विंध्य पर्वत श्रृंखला है और बीच में मालवा का पठार है, तो वो धसा हुआ भाग है, तो वो भ्रंश घाटी यहाँ पर कहलाती है, ठीक है। यानी किनारे किनारे के भाग जब धंस जाते हैं, बीच का भाग जब ऊपर उठ जाता है तो भ्रंश घाटी यहाँ पर वो कहलाती है, ठीक है। चलिए इसके अलावा यहाँ पर हम देखते हैं कि जो बुंदेलखंड का पठार है, बुंदेलखंड का पठार जो है कि वो नीस ग्रेनाइट की चट्टानों से यहाँ पर इसका निर्माण हुआ है, ये भी बिल्कुल यहाँ पर सही है। छत्तीसगढ़ का पठार का जो चट्टान है वो कुंडप्पा काल की चट्टान है। कुंडप कुंडप्पा काल यानी कि कह सकते हैं कि जो आपकी नदियों द्वारा अपरदित अवसादी जो चट अवसादी जो शैलों के द्वारा जिसका निर्माण हुआ, अवसाद अवसाद के द्वारा जिसका निर्माण हुआ है, वह यहाँ पर आपका कुंडप्पा चट्टानें कहलाती हैं, ठीक है। आपको याद रखना है सबसे पहले आर्कियन चट्टानों का निर्माण होता है, जो कि आग्नेय चट्टानों का निर्माण हो कह कह सकते हैं। फिर उसके बाद धारवाड़ चट्टान का निर्माण होता है, कुंडप्पा चट्टान का निर्माण उसके बाद होता है, फिर विंध्य चट्टान का निर्माण होता है, फिर गोंडवाना भूमि के चट्टानों का निर्माण होता है, फिर दक्कन के पठार का क्षेत्र का निर्माण होता है, फिर टर्शियरी चट्टानों का निर्माण होता है, फिर क्वाटरनरी चट्टानों का निर्माण होता है, ठीक है। आगे इनके बारे में भी विस्तार से यहाँ पर हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन सी चट्टानों में क्या-क्या विशेषताएं हैं। केवल यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जो कुंडप्पा टाइप की चट्टानें होती हैं वो अवसाद के द्वारा, नदियों के बहाव के द्वारा इन चट्टानों का निर्माण होता है, अवसाद जमा करने से होता है। छत्तीसगढ़ का पठार इसी का एक उदाहरण है, ठीक है। चलिए और विस्तार की अगर बात करते हैं तो दंडकारण्य का जो क्षेत्र का जो विस्तार है, औसत ऊंचाई है जो इस पठार की दंडकारण्य की, वह लगभग 500 मीटर से लेकर के 700 मीटर की औसत ऊंचाई है, ठीक है। ऊबड़ खाबड़ का क्षेत्र है, आर्कियन चट्टानों से निर्मित है। छोटा नागपुर का पठार है, छोटा नागपुर के पठार की जो औसत ऊंचाई है 700 मीटर के समथिंग यहाँ पर है। भ्रंश घाटी का क्षेत्र है, ठोस चट्टानों से निर्माण हुआ है, खनिज संपदा में रूर प्रदेश माना जाता है, ठीक है। तो खनिज संपादनों संसाधनों की दृष्टि से एक भरपूर या कह सकते हैं समृद्ध क्षेत्र माना जाता है छोटा नागपुर का पठार। बुंदेलखंड का पठार की बात करते हैं तो बुंदेलखंड का पठार की जो औसत ऊंचाई है 2500 मीटर से 250 मीटर से लेकर के 500 मीटर तक की पर्वत श्रृंखला इसमें पाई जाती है, ठीक है, 250 से 500 मीटर की। और ग्रेनाइट नीस से इसका निर्माण यहाँ पर हुआ है बुंदेलखंड के पठार की, पठार के निर्माण का। और छत्तीसगढ़ का जो पठार है, छत्तीसगढ़ के पठार का क्षेत्र कह सकते हैं, बेसिन का क्षेत्र जो है वो छत्तीसगढ़ का पठार कह लें या छत्तीसगढ़ का जो बेसिन क्षेत्र कह लें, उसका निर्माण जो है कि कुंडप्पा यानी कि नदियों के अवसाद के द्वारा इसका निर्माण हुआ है, कुंडप्पा चट काल की चट्टानें जिसको कहा जाता है, ठीक है। और इसकी जो औसत ऊंचाई यहाँ पर है वो 500 मीटर से लेकर के 700 मीटर की समथिंग है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ।
बारहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन में पूछा जा रहा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ पठार दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनकी औसत ऊंचाई दी गई है, ठीक है। पूछा जा रहा है मेघालय पठार की औसत ऊंचाई 500 मीटर से 1000 मीटर है, मालवा पठार की औसत ऊंचाई 500 मीटर से 600 मीटर है, बधे बघेलखंड के पठार की औसत ऊंचाई 700 मीटर से 900 मीटर है। ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई भी सही, कोई भी नहीं है, यानी कि सारे के सारे सही सुमेलित हैं ऐसा कहा गया है। तो देखिए सही उत्तर की बात करेंगे तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, सारे के सारे सही सुमेलित हैं। मेघालय के पठार की औसत ऊंचाई की बात करते हैं तो यहाँ पर 500 मीटर से 1000 मीटर की औसत ऊंचाई है और मेघालय के पठार का जो भाग है वो हिमालय का जब उत्थान हुआ था उस दौरान यह मेघालय का पठार का निर्माण होता है और ये मालदा गैप के दौरान उसी दौरान अलग किया जाता है मुख्य पठार से, ठीक है। जो प्रायद्वीपीय पठार के क्षेत्र था उस दौरान ये अलग हो जाता है प्रायद्वीपीय पठार के क्षेत्र से। मालवा का पठार, कार्बी आंगलोंग का पठार कह लें, या इसको आप कह सकते हैं कि जो उत्तर का कचार पहाड़ी क्षेत्र है, ठीक है, कचारो कचार पहाड़ी क्षेत्र, उत्तर का कचार पहाड़ी क्षेत्र, ये मेघालय का पठार ही कहलाता है, ठीक है। तो इसकी औसत ऊंचाई कितनी है, 500 मीटर से 1000 मीटर, ठीक है। मालवा के पठार की औसत ऊंचाई बता चुके हैं कि 500 से 6000, 600 मीटर के समथिंग इसकी है और ये लावा की चट्टानों के द्वारा निर्माण हुआ है। मालवा के पठार का निर्माण लावा की चट्टानों से हुआ है, ठीक है, लावा के द्वारा इसका निर्माण हुआ है मालवा के पठार का। बघेलखंड का पठार की जो औसत ऊंचाई है 700 मीटर से 900 मीटर है और इसका जो चट्टान है उनमें सघनता पाई जाती है और साथ ही साथ हल्के वलई चट, वाली चट्टानें यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। हल्के वलई वाली चट्टानों का चट्टानें हमें देखने को मिलती हैं बघेलखंड के पठार के क्षेत्र में, जो कि मालवा के पठार का पूर्वी विस्तार है, ठीक है। तो औसत ऊंचाई 700 से 900 मीटर की। तेरहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा पठार सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है? ऑप्शन ए काठियावाड़ का पठार, ऑप्शन बी दंडकारण्य का पठार, ऑप्शन सी मेघालय का पठार, ऑप्शन डी लद्दाख का पठार। यहाँ पर उत्तर करने में आपको किसी भी तरह दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, लद्दाख का पठार सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है। लद्दाख के पठार की अगर स्थिति हम देखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे लद्दाख के क्षेत्र में लद्दाख का पठार स्थित है, ठीक है, जो कि लेह वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर इस पठार की विस्तार हम देखने को हमें मिलता है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। काठियावाड़ का पठार गुजरात के क्षेत्र में है, तो काठियावाड़ का पठार यहाँ पर देख लेंगे गिर गिर जो हिल्स हैं, गिरी की जो पहाड़ियाँ हैं, जहाँ पर जो है कि गिरी पहाड़ी है और अन्य प्रमुख पहाड़ियाँ यहाँ पर है, जिसमें कि हम देख देखते हैं कि एक जो प्रमुख पहाड़ी रही थी, ठीक है, अभी थोड़ा सा दिमाग से हट रहा है कौन सी पहाड़ी थी करके, तो जो गिरी वाला क्षेत्र है वो यहाँ पर प्रमुख रूप से रहा है, ठीक है, तो आपको ध्यान देना है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। चौ चौदहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से किस पठार को ठमक सदक जो जव चौहंत चील, जव चौहंत चील के नाम से भी जाना जाता है। ठमक सदक जव चौहंत चील के नाम से किस पठार को जाना जाता है? तो ऑप्शन ए मालवा मध्य का जो भारत का पठार, मध्य भारत के पठार को, मालवा के पठार को, दंडकारण्य के पठार को, मेघालय के पठार को। तो देखिए इसका जो सही उत्तर यहाँ पर होगा ऑप्शन ए बिल्कुल सही यहाँ पर होगा और मालवा का पठार भी इसमें शामिल होता है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा क्योंकि ये जो पठार है इसको ठमक संदक जो है कि जव जव चौहंत चील इसीलिए कहा जाता है क्योंकि जो ये पठार है इसका निर्माण हुआ है लावा के चट्टानों से इसका निर्माण हुआ है, तो इसीलिए इस पठार को इस नाम से भी जाना जाता है। मध्य का जो पठार का क्षेत्र है, मालवा का जो पठार का क्षेत्र है, यानी कि मध्य की जो उच्च भूमि का क्षेत्र है उस पठार को कहा जाता है, इस वाले पठार क्षेत्र को कहा जाता है। ठीक है, तो इतनी चीज़ यहाँ पर आपको उम्मीद है कि समझ में आ गई होगी। आखिरी प्रश्न इस प्रश्न श्रृंखला का पूछा जा रहा है, पंद्रहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा भूस्थल भूतात जो भू संरचना की दृष्टि से है, भूतात्विक की दृष्टि से है, सबसे अधिक पुराना रहा है? ऑप्शन ए रोहतास का पठार, ऑप्शन बी गंगा यमुना का मैदान, ऑप्शन सी खड़गपुर की पहाड़ियां, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई भी नहीं। देखिए सही उत्तर की बात करेंगे तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। खड़गपुर की पहाड़ियों का निर्माण हुआ है सबसे पूरा पहले, और इसका निर्माण जो हुआ था वो आपको ध्यान देना धारवाड़ क्रम की जो चट्टानें रही थी, ठीक है, धारवाड़, ठीक है, धारवाड़ क्रम की चट्टानों में हुआ था निर्माण। और सबसे पहले जिन चट्टानों का निर्माण हुआ था वो हुआ था आर्कियंस का, ठीक है, आर्कियंस यानी कि आर्कियन यानी आग्नेय शैलों से जिन चट्टानों का निर्माण हुआ था, ठीक है, आग्नेय शैलों से जिन चट्टानों का निर्माण होता है वो था आर्कियन शैल कहते हैं। उसके बाद धारवाड़ चट्टानों का निर्माण होता है। धारवाड़ के बाद जो है कि हम देखते हैं कि कुंडप्पा या कंडप्पा चट्टानों का निर्माण होता है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है कि विंध्य चट्टानों का निर्माण यहाँ पर होता है। तो धारवाड़ दूसरे नंबर पर आती हैं, तो दूसरे नंबर पर खड़गपुर की जो पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, तो उनका निर्माण यहाँ पर होता है। और रोहतास का पठार का जो क्षेत्र है वो विंध्य यानी कि कुंडप्पा के बाद के, के बाद के समय के बाद यहाँ पर रोहतास के पठार का निर्माण होता है। और रोहतास का पठार कहाँ पर है? तो ये बिहार का जो दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र है, जो कैमूर के पठार को भी इसके नाम, कैमूर का पठार भी इसको कहा जाता है, रोहतास के पठार को। तो बिहार के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में रोहतास का पठार स्थित है, ठीक है। कहाँ पर? बिहार के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में रोहतास का पठार स्थित है, जहाँ पर कैमूर की पहाड़ियाँ हैं, ठीक है। गंगा यमुना का मैदान क्षेत्र आपको पता ही है, नदियों के अवसाद से निर्माण हुआ, अभी भी होता आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान देनी है। तो उम्मीद है ये सारी की सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। वीडियो के संदर्भ में अपने सुझावों को कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें। और जैसा कि हमने कहा कि अगले हफ्ते तक इस प्रश्न श्रृंखला के सीरीज को हम कंटिन्यू करेंगे, उसके बाद जो है कि हम इसको विराम देंगे। और आपके रिस्पॉन्स आगे चल कर के अच्छे आए तो प्रश्न श्रृंखला को दोबारा से हम कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो आगे के जो भी अंक हमारे आएँगे प्रत्येक विषय पर जो है कि एक एक छोटे छोटे वीडियो के अंक के तौर पर आप तक आएँगे। जैसे कि हम आपसे कहेंगे नदियों के बारे में जो वीडियो के अंक हमारे आएँगे वो मुख्य रूप से प्रश्नों पर आधारित नहीं आएँगे, जो भी महत्वपूर्ण जानकारी आएँगी उस पर आधारित आएँगे, जिसमें हम नदियों के बारे में चर्चा करेंगे, जहाँ पर गंगा नदी की सहायक नदियाँ, यमुना नदी की सहायक नदियाँ कहाँ से उद्गमित होता है, क्या क्या चीज़ें उसमें हैं, तो सीधे एक कहानी के तौर पर, स्टोरी के तौर पर आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे, मानचित्र के माध्यम से समझाते हुए चलेंगे। ठीक है, तो प्रश्न श्रृंखला अगले हफ्ते के बाद हम स्किप करेंगे, यानी कि अगले हफ्ते की तीन प्रश्न श्रृंखलाएं और यहाँ पर आएंगी। तो ये बारहवें नंबर की प्रश्न श्रृंखला है, तो पंद्रह नंबर की प्रश्न श्रृंखला तक हम काम करेंगे। उसके बाद हम विषय पर आधारित जो महत्वपूर्ण जानकारियाँ होती हैं उस तरह से आप तक वीडियो के अंक पहुंचाएंगे। ठीक है, तो चलिए, उम्मीद है वीडियो का अंक आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो अपने साथियों से साझा करें। साथ ही आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य प्रेस करें। वीडियो में सुधार को लेकर के आप कमेंट बॉक्स में कमेंट अपने विचारों को कर सकते हैं। इसके साथ ही जो है कि जो भी नोवल कोरोना वायरस को लेकर के सरकार द्वारा दिशा निर्देश जारी किए जा रहे हैं, उसके अलावा भी एक मानवता के आधार पर आपके आसपास के जो भी लोग ज़रूरतमंद हैं उनकी आप सहायता करें इस चुनौती भरे समय में, और एक से एक सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते हुए अपनी पढ़ाई को जारी रखें। और एग्ज़ाम जब भी होंगे तो लगातार आपको जैसे सारी स्थितियां यहाँ पर सही होती नज़र आएंगी तो आपको एग्ज़ाम देखने को मिलेंगे। आपको ज़्यादा एकदम इतने सोचने की ज़रूरत नहीं है, अफवाहों पर आपको ध्यान नहीं देना है, क्योंकि बहुत सारी अफवाहें आ रही हैं कि आने वाले समय में कोई भी पेपर नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, कोई वैकेंसियाँ नहीं निकलेंगी। तो देखिए, वैकेंसियाँ सारी निकलेंगी, आपको बस कंटिन्यूटी पढ़ाई करते रहना है। सारी चीज़ें जिस तरह से आगे बेहतर से बेहतर होती चली जाएंगी, सारी चीज़ें अपने समय में होती चली जाएंगी। परीक्षाएं भी आप देंगे, रिजल्ट भी आएंगे, नई विज्ञप्तियाँ भी आएंगी और सिलेक्शन भी होगा। तो जब आप अभी से तैयारी करे रखेंगे तभी सारी चीज़ें बेहतर होंगी। इसी उम्मीद के साथ कि घर पर रहें, सुरक्षित रहें, अपने अपनों का ध्यान रखें, ज़रूरतमंदों की सहायता करें। मिलेंगे अपने वीडियो के अगले अंक में। जय हिंद, जय भारत।